तो आइए देखते हैं सेकेंड पर्सन, यानी जब आप बात कर रहे हो किसी और से और वो इंसान आपके सामने है तो आप कौन से अल्फाजों का इस्तेमाल करेंगे। तो हमारा यहाँ पे पहला अल्फाज है यू, इसका मतलब है तुम। योर तुम्हारा, योर्स तुम्हारा, योरसेल्फ तुम खुद।
जैसे हम फर्स्ट पर्सन के लिए, यानी जब आप अपने बारे में बात कर रहे हैं अंग्रेज़ी में, तो हम मर्द और औरत इन दोनों अल्फाजों के बीच में फ़र्क नहीं करते। वैसे ही सेकेंड पर्सन में भी मर्द और औरत के अल्फाजों में फ़र्क नहीं होता, तो इसीलिए हम दोनों के लिए एक ही अल्फाज इस्तेमाल करेंगे। तो आइए देखते हैं कुछ जुमले यहाँ पे सेकेंड पर्सन pronoun के बारे में। तो पहला अल्फाज है यू। यू का मतलब होता है तुम। तो इसका जुमला है can you pass me the book please. इसका मतलब है क्या आप मुझे किताब दे सकते हैं। ठीक है, तो दूसरा अल्फाज है योर, इसका मतलब है तुम्हारा। Is this your vehicle, इसका मतलब है क्या ये आपकी गाड़ी है। तो हमारा अगला अल्फाज है योर्स। योर्स का भी मतलब होता है तुम्हारा। तो योर और योर्स ये कब इस्तेमाल करते हैं और ये क्यों अलग है, चलिए मैं समझाती हूँ आपको इस जुमले में। तो हमारा जुमला है these are my books and that's yours. इसका मतलब है ये मेरी किताबें हैं और वो आपकी। तो हमने यहाँ पे किताबें, जो एक इस्म है, एक चीज़ का नाम है, इसे पहले ही इस्तेमाल कर लिया है। तो हम जब इस यानी नाउन को पहले इस्तेमाल करते हैं तो उसके बाद में योर्स का इस्तेमाल करते हैं। अगर आपको समझ में नहीं आया तो मैं आपको पिछले जुमले में लेके जाती हूँ। यहाँ पे है इज़ दिस योर व्हीकल, इसका मतलब है क्या ये आपकी गाड़ी है। अगर मुझे कहना होता कि this is my vehicle and that is yours, तो इसका मतलब होगा ये मेरी गाड़ी है और वो आपकी। तो मैं यहाँ पे गाड़ी को बार-बार नहीं दोहराऊंगी, या ये इस अल्फाज गाड़ी को मैं बार-बार नहीं दोहराऊंगी, तो इसकी जगह मैं इस्तेमाल करूंगी योर्स। ठीक है, तो जब हमें हमने पहले ही किसी इस्म का इस्तेमाल किया है यानी नाउन का इस्तेमाल किया है और उसी नाउन के बारे में हम बोलना चाहते हैं तो हमें योर्स का इस्तेमाल करना होता है।
अब सीखते हैं योरसेल्फ। योरसेल्फ का मतलब होता है तुम खुद। तो यहाँ पे एक जुमला है टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, इसका मतलब है अपना ख्याल रखना। तो योरसेल्फ मतलब आप खुद अपना ख्याल रखिए, इसका मतलब ऐसे भी हो सकता है।
अब हम सीखेंगे 3rd person pronoun के बारे में, यानी उन लोगों के बात करने के लिए इस्तेमाल होने वाले अल्फाज जो हमारे सामने नहीं होते। तो 3rd person pronoun में हम मर्दों के लिए और औरतों के लिए अलग-अलग अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। तो हम पहले सीखेंगे औरतों के लिए क्या अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। तो हमारा पहला अल्फाज है शी। शी का मतलब है होता है वो। हर, इसे, हर्स, इसका भी मतलब होता है इसे। हरसेल्फ, वो खुद। तो चलिए देखते हैं इन अल्फाजों को जुमले में कैसे इस्तेमाल करते हैं। तो हमारा पहला अल्फाज है शी, उसका मतलब है वो। She is waiting outside, इसका मतलब है वो बाहर इंतज़ार कर रही है। तो इस जुमले से आपको पता चल गया होगा कि हम किसी औरत के बारे में या लड़की के बारे में बात कर रहे हैं। हमारा दूसरा अल्फाज है हर। हर का मतलब होता है इसे। तो यहाँ पे ये जुमला है her aunt called me yesterday, इसका मतलब है कल इसके खाला ने मुझे फ़ोन किया। अगला अल्फाज है हर्स। हर्स का मतलब होता है इसकी या इसका। तो यहाँ पे ये जुमला है hers is a motivating story, इसका मतलब है इसकी एक हौसला अफजा कहानी है। तो हर्स का मतलब हो गया इसकी या इसका। अगला अल्फाज हरसेल्फ, यानी वो खुद। तो इसका जुमला है she learned driving all by herself, इसका मतलब है इसने खुद ही ड्राइविंग सीख ली। अब सीखते हैं 3rd person pronoun जो मर्दों के लिए इस्तेमाल होते हैं। तो हमारा पहला अल्फाज है ही। ही का मतलब है वो। हिम, इसे। हिज, इसका या इसकी। हिमसेल्फ, वो खुद। तो देखते हैं कुछ जुमले इन अल्फाजों के बारे में। तो हमारा पहला अल्फाज था ही। ही का मतलब है ओ। तो हमारा पहला जुमला है he is the most honest person in the entire office. इसका मतलब है वो पूरे ऑफिस में यानी दफ्तर में सबसे ज़्यादा ईमानदार शख्स है। तो हमारा दूसरा अल्फाज है हिम। हिम का मतलब है उसे। तो इसका जुमला है talk to him, he will surely help. इसका मतलब है इससे बात करो, वो ज़रूर आपकी मदद करेगा।
हमारा अगला अल्फाज है हिज. हिज का मतलब है उसके या उसका। तो इसका जुमला देख लेते हैं। The minister's arrogance is ruining his reputation. यहाँ पे थोड़े अल्फाज बहुत मुश्किल है, मैं उसका मतलब बता देती हूँ। तो इस जुमले का मतलब है वज़ीर का तकब्बुर उसके साख को ख़राब कर रहा है। तो मिनिस्टर का मतलब हो गया वज़ीर, एरोगेंस का मतलब है तकब्बुर, रेपुटेशन का मतलब है साख। तो यहाँ पे वज़ीर हमारे सामने नहीं है, तो हम उसके बारे में जब बात कर रहे हैं तो हम ये हिज यानी उसके या उसका ये अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। तो चलिए देखते हैं अगला अल्फाज हिमसेल्फ। हिमसेल्फ का मतलब है वो खुद। तो उसका जुमला देख लेते हैं यहाँ पे। My son likes to dress himself. इसका मतलब है मेरा बेटा खुद कपड़े पहनना पसंद करता है। तो हिमसेल्फ का मतलब है खुद और हिम का मतलब है वो या उसे, जो हम सिर्फ मर्दों के लिए या लड़कों के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो अगर मैं हर सेल्फ कहूँगी तो ये लड़कियों के लिए होगा। तो अभी हमने सीखा first, second and third person pronoun. तो आइए देखते हैं 3rd person pronoun जो हम चीज़ों के लिए या जानवरों के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे तीन अल्फाज है। तो पहला अल्फाज है इट। इट का मतलब है ये। इट्स, इट्स का मतलब है इसके। इटसेल्फ, इटसेल्फ का मतलब है खुद। तो देखते हैं इसके कुछ जुमले। तो जैसे कि हमारा पहला अल्फाज था इट, इट का मतलब है ये, और दूसरा अल्फाज है इट्स, इट्स का मतलब है इसके। मैं ये दोनों अल्फाजों को एक ही जुमलों में डाल के आपको बताती हूँ कि इसे कैसे इस्तेमाल करते हैं। तो हमारा जुमला है it is a cute kitten with blue satin ribbon around its neck. इसका मतलब है ये एक खूबसूरत बिल्ली का बच्चा है जिसके गले में नीले रंग का सैटिन रिबन है। तो जब मैंने कहा it is a cute kitten, यहाँ पे मैं एक बिल्ली के बच्चे के बारे में बात कर रही हूँ। किटन का मतलब होता है बिल्ली का बच्चा। तो मैं यहाँ पे यू या हिम और हर ऐसे अल्फाजों का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने कहा है इट, क्योंकि ये एक जानवर है, एक बिल्ली का बच्चा है। तो इसके गले में क्या है? इसके गले में ब्लू सैटिन रिबन है। तो यहाँ पे मैंने दूसरा अल्फाज इट्स ये लिखा है। तो इसका मतलब क्या है? इसके। तो यहाँ पे मैं बता रही हूँ कि इस बिल्ली के बच्चे के गले में सैटिन रिबन है, ठीक है। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे इट्स का इस्तेमाल किया है। तो चलिए देखते हैं दूसरा अल्फाज इटसेल्फ। इटसेल्फ का मतलब है खुद।
तो इसका जुमला है the wound healed itself in a week. इसका मतलब है ये ज़ख्म एक हफ्ते में खुद ही ठीक हो गया। तो यहाँ पे या तो आप चीज़ों के बारे में बात कर रहे हैं, या तो जानवरों के बारे में बात कर रहे हैं, या कुछ अपने बारे में बात कर रहे हैं जिसका जिसका इंसानी रूप नहीं होता, ठीक है। तो तब हम इस्तेमाल करते हैं इटसेल्फ। तो इस जुमले में आपको दो नए अल्फाज दिखेंगे, वो है ऊँट, ऊँट का मतलब होता है ज़ख्म, और हील्ड, हील्ड का मतलब होता है ठीक हो जाना। ज़्यादातर हम हील्ड ऊँट के साथ इस्तेमाल करते हैं क्योंकि हील्ड का मतलब होता है ज़ख्म का ठीक हो जाना या तबीयत का ठीक हो जाना। तो अब तक हमने सीखा singular pronouns. इसका मतलब एक इंसान के बारे में जब हम बात करते हैं तो कौन से pronoun इस्तेमाल करते हैं। तो चलिए सीखते हैं प्लूरल pronoun या।